सरिसका में हुई जमजम बरसाथ के बाद रूपा रेल नदी में जमकर पानी की आवकुई लेकिन जैसमंद बांध की ओर आने वाली नदी किया हिस्सा माला खेडा की तरह जाने वाले पूल पर जल कुम्बी की वज़ा से पानी में अवरोधक होने के कारण पांच खानों में स मात्र एक खाने में ही पानी जैसमंद बांध में पूंचा जिसको देकर अलवर शहर विधायक संजी शर्मा ने मौके पर पहुंच कर नदी किनारे पडाव डाल दिया और कई घंटे तक बैठे रहे जिसमें प्रशाशन को फौन करने के बाद जब तक प्रशाशन की करमचा गई जिसके कारण पानी की भाव में अवरोधक हुई जिसको देखते हुए शहर विधायक बड़े दुखी हुए और स्वयम ही जलकुम्भी को हटाने पहुंचे और वहीं पे उनको हटाते नजर आए में सिंसाइवी भाग द्वारा जेसीवी की साहते से अवरूध मार्ग से जलकुम्भी हटाई कई शहर विधायक शर्मा काफी पहले से ही जैस्वन बान में अधिक से अधिक पानी पहुंचे इसके लिए संगर्ष करते आए हैं और पूर्जोर से प्रियास कर रही है ताकि अलवर शहर वास्यों को पानी मिल सके विधायक शर्मा काफी देर तक ध जलकुम्भी हटाने के लिए जूटे रहे इस मौके पर संचाय विभाग के करमचारी अधिकारी मौके पर पूंचे अगबर पुर्थाने से पुलिस भी मौजूद रहे जी सर बता आज नदी अच्छी आई थी लेकिन अपने जय समंद बान में पानी कम आत्रम पहुंचा क्या कारण रहा है और अब क्या प्रियास हो रहा है देखिए नतनी के बारा छेत्र में जलकुम्भी के कारण पानी का जो मार्ग है वो पूर में अवरुद हुआ बढ़ा थ इस विशे को लेकर के दिशा की जो मीटिंग थी जिला परिशन में हुई उसमें मैंने विशे बड़ी पुर्जोर तरीके से उठाया था और जिला कलेक्टर मौदे से संब्दित हमारे जो एक्षेन है इरिगेशन की जूस बैटन हो वजूद थे मुझे आगरे कि जलकुम् को बेटाया है कि दुर्भा के पूर्ण इस्थिति यह है कि पहली वर्साथ जब हुई जलकुम्भी जो नट्ने के बारा पर लगी वह अटकर के जो नट्ने का बारा से लेके माला केड़ा तक का मार गए उस पुलिया पर आकर के अटक गई चार दिन पहले मैं खुद मौके पर आया था मैंने एक्षिन साब को आगरे किया था पहुंच करके कि आप यह जलकुम्भी को हटवाओ तो जिससे परसाथ होगी तो पानी चैसमन्ति और जाएगा दुर्भा के पूर्ण इस्तिति यह है आज नलदेश्वर महादेव का जो चेत्र है उस रिसका का वन्य चे कि तरफ दिख रही है आप सबको उस पुलिया पर जलकुम्भी को कारण पांच वैसे चार गेट पानी के अवरुद हो गए और मात्र एक गेट के द्वारा जैसमन्ति पानी गया और भरतपुर की तरफ जो नदी जा रही है उसमें हो आयात में हमारा पानी जो हमारा फुसक अब पांच मिनिट पहले यहां जैसीवी आई है जैसे विवागे एक्षेल साफ यहां के हमारे जैसीवी के मात्यम से जलकुम्भी को अटाने का काम किया जा रहा है मेरा यह कहना है अगर जलकुम्भी को पहले ही अटा लिया जासे तो आज जो बड़ी मात्त्रम में कभानी आया है जैसे मंने जाता जैसमंध प्रहु को प्रहने का ज़ूहरा प्रयास है उस प्रयास बहुत हब ने के बाद के बात कि पशासने का अधिकार्यूंपे कोई असर नहीं हो रहा या तो कोई रह नीतिक प्रेशर उनको उपर है या वो जान पूछे काम नहीं करना है तो मैं अलवा शहर की जंता से भी आगरे करूँगा कि हम को ये लड़ाई लंभी लड़नी होगी हम सब को मिलके लड़नी होगी हम सब का प्रयास है कि हमारा जैसमा